हेलो आईज कैसे हो आप सभी लोग आसा करता हूँ आप सभी ठीक ठाक और खुसल मंगल होंगे मैं आप सभी का वेलकम करता हूँ यूटूब चैनल के प्टानेगरों में आज के वीडियो में हम बात करेंगे जेट एक्जाम की क्या आपका जेट का एक्जाम 11 जुलाई को या फिर आपके डेट एक्स्टेंड हो गई है चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं शुरू करने से पहले जो लोग चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब जरू कर ले पास में जो बेल आइकन है उस पर किलिक करे ताकि आने वाले सभी वीडियो के ती अब इस डेट को एक्स्टेंड कर दिया गया है जैसा कि आप देख पार हो लास्ट डेट ओप ऑनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म फिलिंग ऑफ जेट प्रीपीजी पिएच डी हैज बिन एक्स्टेंडेड चलिए देखते हैं इन्होंने एक नया नोटिस भी जारी किया है उस नोटिस के अंदर इन्होंने बताया है कि आपके जो एप्लिकेशन की डेट है वो 21-6-2021 तक इन्होंने बढ़ा दी है मतलब आप 21-6-2021 तक अपना फॉर्म फिल कर सकते हो जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया है SKN करसी विस्व विद्याले जोबने जेपूर का ये नोटिस है देखते हैं इस नोटिस में आपको क्या बताया गया है ZPG PhD परवेश परिक्षा 2021 स्री करण नरेंद्र करसी विस्व विद्याले जोबने द्वारा आयोजित की जाएगी COVID-19 की वेश्विक आपदा के कारण राज्य सरकार द्वारा COVID-19 संबंदी दिसा निर्देसों के मद्दे नजर आउनलाइन आवेदन फॉम भरने की अंतिम थिती 26-2021 तता विलंब सुल्क के साथ 25-2021 तक बढ़ाई जाती है तता परिक्षा की थिती अगरिम आदेस तक इस्तगित की जाती है जो आपके एक्जाम की डेट है जो आपका एक्जाम 11 जुलाई को होना था उसको अब क्या कर दिया गया है एक तरीके से आगे बढ़ा दिया गया है मतलब जो परिक्षा थिती है अगरिम आदेस तक परिक्षा से संबंदित किसी भी वाद के लिए सित्रादीकार माननिय उच्छ न्यायले जेपुर बेंच जेपुर का होगा योगेता परिक्षा कारिक्रम परिक्षा केंद्र आधी की शंपुन जानकारी आपको इस वेब साइट पर दे रखिए तो उमीद करता हूँ आपको स सारी की सारी बाते अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो आपको उसका रिप्लाई दिया जाएगा हम मुलाकात करेंगे अगले वीडियो लेक्चर में तब तक आप सभी को मेरा राम राम नमस्कार जै ज जय किशान जय हिंदी फ्रेंट बाबाए